स्वागत नहीं करोगे हमारा। So welcome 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 everyone to this amazing video जिधर मैं आपको गाइड करूंगा। सो, सबसे मोस्ट आस्क्ड क्वेश्चन है आज के टाइम पे जो मेरे चैट बॉक्स में यही भरा पड़ा है कि सर Single ग्रुप दे कि Both ग्रुप दे, क्योंकि बेचारे बच्चे जो एग्जाम दिए क्लियर नहीं कर पाए, अभी डिलेमा रहता है ना कि सर अभी Single दे कि Both दे अगले अटेम्प्ट में। तो मैं इसी रिगार्डिंग आपको गाइडेंस दूंगा, लेकिन ये सब गाइडेंस लेने के पहले अले मेला बाबू सब्सक्राइब के बिना सुनेगा ना मुन्ना ना, पहले सब्सक्राइब करना फिर सुनना, ठीक है। अब होता क्या है इसके अंदर, बहुत सारे परमुटेशन कॉम्बिनेशन होते हैं इसके अंदर, ठीक है। तो एक जनरलाइज्ड येस और no won't be the solution. मैं बोल दूं हाँ दोनों ही देना है, या मैं बोल दूं एक ही देना है, ऐसा सोल्यूशन नहीं होता, because it will depend on student to student basis. किसी स्टूडेंट की प्रिपरेशन अलग होती है, किसी ने ज़्यादा पढ़ाई कर लिया होता है, किसी ने पहले भी दोनों दिया होता है, किसी ने पहले एक ही दिया होता है, तो ऐसा बहुत सारी चीज़ें होती है। तो मैंने क्या किया, मैंने इस वीडियो में ना सारे परमुटेशन कॉम्बिनेशन कंसिडर करने का ट्राई किया है, और मुझे लगता है अगर आप ये वीडियो लास्ट तक देखोगे तो क्लैरिटी तो आ जाएगी कि Single देना है कि Both देना है। मैं पूरी कोशिश करूंगा वो क्लैरिटी आपके लिए लाने के लिए, ठीक है। तो वीडियो लास्ट तक देखना। अच्छा, और जो भी एफ आर को लेकर इंपॉर्टेंट अपडेट्स है मैं मेरे Telegram पे शेयर करूंगा, प्लीज़ वो ज्वाइन कर लेना, ठीक है। अब ध्यान दो इधर, सबसे पहली बात, Single दे या Both, तो देखना पिछले अटेम्प्ट में आपने कितने ग्रुप दिए थे। अगर आपने पिछले अटेम्प्ट में सफिशिएंटली प्रिपेयर करके दोनों ग्रुप दिए थे, सफिशिएंटली मतलब तमीज से क्लासेस वगैरह की थी, हाँ रिवीजन की कमी रह गई होगी, राइटिंग प्रैक्टिस वाली कमी रह गई होगी, बट क्लासेस वगैरह कर ली थी आपने, और आपने Both दिए थे पिछले अटेम्प्ट में, तो आपको फिर इस अटेम्प्ट में भी Both ही देने चाहिए। काफ़ी लोग ऐसे होते हैं जो पहले दो दे रहे थे फिर Single पे आ जाते हैं। मैं ऐसा मानता हूँ हो सके क्षमता है तो दोनों ही देना अगले बार। ऐसा क्यों? जब आप एक ग्रुप देते हो ना तो आप मेहनत आधी करते हो। सर ऐसा नहीं होगा, हम तो ज़्यादा मेहनत करेंगे। कैसा होता है जब सब्जेक्ट कम हो जाते हैं ना तो चार पाँच दिन करोगे ज़्यादा मेहनत, फिर लगेगा अरे यार तीन सब्जेक्ट तो है, आराम से करता हूँ, आराम से करता हूँ, आराम से करता हूँ, तो मेहनत कम होते हुए चलती है। और फिर क्या होता है, आप अपने सक्सेस को ना एक साल डिले कर रहे हो, है ना। अभी देखो डिले करने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप में पोटेंशियल है, तभी तो आपने दोनों दिया था ना पिछले टाइम में। तो अगर डिसेंटली प्रिपेयर करके पिछले बार दोनों दिया, किसी कारणवश नहीं हो पाया, तो इस बार मुझे लगता है आपको दोनों ही देना चाहिए, ठीक है। मेरा पर्सनल रिकमेंडेशन है। ऑफकोर्स आपको मेरे को सुनने के बाद भी लगता है नहीं मुझे Single देना तो अलग बात, बट मेरे से पूछोगे तो Both दो, ठीक है। तो इनका तो काम सॉर्टेड है। अगर आप इस कैटेगरी में ये देख लिया, टाटा बाय बाय, आप जाके मस्त दोनों ग्रुप की तैयारी करो। अब आ जाओ इधर, काफ़ी बच्चे इधर फॉल करते हैं जिन्होंने एक ग्रुप दिया था क्लियर नहीं हुआ, अब सेकंड ग्रुप में लटके पड़े हैं क्योंकि वो उन्होंने सेकंड ग्रुप की थोड़ी बहुत पढ़ाई शुरू कर दी होगी। अब ग्रुप वन भी क्लियर नहीं हुआ तो अब ग्रुप वन पे फोकस करें, साथ में ग्रुप टू भी करे, क्या करे सर, एक ही आदमी है कितना काम कर लेगा। तो अब इसमें पता है क्या करना, सुनना। सबसे पहले आपके पास लगभग लगभग थ्री पॉइंट फाइव मंथ्स है ऑन एन एवरेज अप्रॉक्सीमेटली, ठीक है। तो एक सौ पाँच दिन होते हैं थ्री पॉइंट फाइव मंथ्स, पाँच दिन निकाल दो, लास्ट दिन एफ आर को दोगे तो आपके पास लगभग लगभग सौ डेज, हंड्रेड डेज आपके पास। आपको एक सिंपल कैलकुलेशन करना है। आपके ग्रुप वन में जो भी आपने अभी पेपर वगैरह दिया था ग्रुप वन का, उसमें ये इवैल्यूएट करो कि क्या किधर भी क्लासेस लेने की ज़रूरत है क्या आपको, ठीक है। मतलब बेसिकली मैं क्यों ये पूछ रहा हूँ, क्योंकि आपको कैलकुलेट करना है कि ग्रुप वन को वापस रिवाइज करने में कितने दिन जाएंगे, ठीक है। तो सपोज आपके ग्रुप वन में, मैं मानता हूँ आपने ग्रुप वन दिया था और अभी दोनों देने का कंसिडर कर रहे हो, ठीक है। आपने suppose F R, A F M, audit, तीन सब्जेक्ट है। अब आप देखो अगर आपको इन तीनों में क्लासेस की जरूरत नहीं लगती है, आपको सिर्फ सेल्फ रिवाइज करना बाकी है इसको, मतलब होता है ना क्लासेस तो पहले अच्छे से कर ली थी सर, थोड़ी रिवीजन में कमी रह गई, राइटिंग प्रैक्टिस में कमी रह गई, मॉक टेस्ट नहीं दिया था सर, तो सिर्फ वो काम बाकी है आपका। तो उस केस में you can consider going for both. Why both? क्योंकि उस केस में आपको ग्रुप टू के लिए टाइम मिल जाएगा, even if you have not started yet, है ना। अच्छा, मैं इसमें मेरा एक सिंपल प्रिजम्पशन है कि आप मेहनत बहुत करोगे, आप रोज दस से ग्यारह घंटा पढ़ोगे, वो करने रेडी हो तो हाँ। अगर आप बोलोगे नहीं नहीं सर मैं तो पाँच छः घंटा पढ़ूंगा, फिर एक ही ग्रुप देना भाई, ठीक है, ध्यान रखना। तो मेहनत, मेहनती आदमी के लिए बात कर रहा हूँ मैं इधर। तो अगर आपको लगता है कि इसमें आपको कहीं भी क्लासेस लेने की जरूरत नहीं है, तो फिर आप बोथ दे सकते हो, क्योंकि ग्रुप टू के लिए फिर पढ़ने का समय मिल जाएगा आपको। क्यों? क्योंकि ग्रुप वन रिवाइज करने में सौ में से कितने दिन लगेंगे आपको? Forty five days are more than sufficient. उसमें भी आप है ना कम से कम दो से तीन रिविजन कर लोगे आराम से, आराम से होता है। अरे पढ़ रखा है ना पहले अपन ने, रिवाइज तो करना है। अब ऑफकोर्स रिवाइजन में टाइम लगता है, तो पहला रिवीजन में आपने सपोज ट्वेंटी फाइव डेज ले लिया है ना, फिर आपने सपोज, अ, बारह दिन ले लिया, फिर जो भी बच्चे कुछ दिन आठ दिन ले लिया, ऐसा आप तीन रिवीजन कर पाओगे इसके अंदर, ठीक है। हाँ, एक, एक पॉसिबिलिटी है कि आपको लगता है नहीं सर थोड़ी बहुत क्लासेस लेने की जरूरत पड़ेगी, जैसे ना तीनों की नहीं, अगर आप तीनों की क्लासेस लेने वाले हो वापस से, तो फिर आप सिंगल ग्रुप देना, फिर बोथ मत देना। आई होप तुमको समझ रहा है मैं क्या कह रहा हूँ। तो अगर आपको ऐसा लगता है नहीं सर मैं क्लासेस तो नहीं लूंगा, सिर्फ ऑडिट की लेनी पड़ेगी मुझे, क्योंकि ऑडिट में मेरे कम मार्क्स है, तो कोई बात नहीं, स्टिल यू कैन मैनेज. अच्छा आप बोलोगे नहीं नहीं सर ऑडिट नहीं, मेरे को राइटिंग प्रैक्टिस करनी थी एफआर में, मेरे को एफआर की लेनी बाकी है, तो चलेगा। मतलब तीनों में से किसी एक ही क्लास लोगे और बाकी दो को सेल्फ ही करना है, तो फिर आपको ग्रुप वन ग्रुप टू दोनों के लिए समय मिल जाएगा, प्रोवाइडेड आप हार्ड वर्किंग हो। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि अगर आप एक सिंपल मैथ्स बिठाओगे, ग्रुप टू पढ़ने के लिए समय कितना चाहिए, ठीक है, क्योंकि अभी एग्जाम नजदीक है तो अपन एफिशिएंसी थोड़ी बढ़ जाती है अपनी, ठीक है, एग्जाम नजदीक इन द सेंस अभी यार थोड़ा जोश रहेगा ना तुमको दोनों ग्रुप देना तो, तो आप अगर ग्रुप टू क्लासेस करोगे, अब आईबीएस को हटा देता हूँ मैं यहाँ से, ठीक है, तो डी टी और आई डी टी है, दो सब्जेक्ट है, फास्ट ट्रैक से करना करोगे तो रेगुलर बैच मत लेना, एग्जाम ओरिएंटेड है फास्ट ट्रैक, इसमें से कुछ ले लेना। तो लगभग क्लासेस में आपको दोनों सब्जेक्ट मिला के टू फिफ्टी से थ्री हंड्रेड आवर्स लग जाएंगे, डी टी एंड आई डी टी मिलाकर, ठीक है, टू फिफ्टी से थ्री हंड्रेड आवर्स, मतलब दिन का दस घंटा पड़ेगा आदमी, तो ऑन एन एवरेज मान लो अट्ठाईस दिन में क्लासेस हो जाएगी आपकी, अट्ठाईस से तीस दिन में हो जाएगी, ठीक है। प्लस ये तो क्लासेस का टाइम हो गया, क्लास के साथ डेली रिवीजन जरूर करना भाई, मतलब जो डेली पढ़ा उसको डेली रिवाइज करना, ताकि क्लासेस के साथ आपका फर्स्ट रिवीजन भी हो जाए ऐसा। फिर उसके बाद आपको मुझे लगता है क्लासेस के अलावा दो अलग से रिवीजन करने चाहिए। तो दो जो चीज़ क्लासेस में आपको अट्ठाईस दिन लगी है पढ़ने में, वो फर्स्ट रिवीजन में आपके पंद्रह दिन ले जाएगी और सेकेंड रिवीजन में करीबन आठ दिन ले जाएगी, बराबर। तो अगर आप टोटल सिंपल मैथ्स बिठाओगे तो पचास दिन ऑन एन एवरेज अप्रॉक्स, है ना, प्लस, अ, दो दिन का बफर पकड़ लो और तीन दिन आप आईबीएस पढ़ोगे, तो पचपन दिन लगते हैं ग्रुप टू को, fifty five days you need for group two. तो इसलिए मैं कह रहा हूं अगर कट टू कट चल रहे हो, वेस्ट करने को टाइम नहीं है आपके पास, तो अगर आपका ग्रुप वन डिसेंटली प्रिपेयर था, जहां आप ग्रुप वन सिर्फ सेल्फ रिवाइज करना बाकी है, या फिर ग्रुप वन में एक आधी क्लास लोगे और बाकी सेल्फ करना बाकी है, then you can consider going for group two as well, ठीक है, जिसमें आपको इतने दिन लगेंगे, ठीक है। अब आपका अगला सवाल आएगा, सर अगर हमको बोथ देना तो हम शुरू कैसे करें, हम पहले ग्रुप टू क्लासेस करें कि पहले ग्रुप वन करें? इट डिपेंड्स. अगर आप एकदम श्योर हो ये वीडियो देखने के बाद कि मेरे को बोथ ही देना है, फिर तो कैसे भी करो फर्क नहीं पड़ने वाला है। लेकिन अगर आप फिर भी डाइसी हो और सेफ खेलना चाहते हो तो पता है क्या करो, पहले ये उठाओ ग्रुप वन, ठीक है, इसको कर लो रिवाइज फटाफट फटाफट, ठीक है, इसको एक बार रिवाइज कर लोगे, फिर देखो जितना एस्टिमेट किया उतने समय में हुआ क्या पहला रिवीजन, पच्चीस दिन का लो एस्टिमेट लगाओ, पच्चीस दिन में हुआ क्या पहला रिवीजन अपना, अगर हो गया पहला रिवीजन उठा लो भाई ग्रुप टू, फिर कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगर सेफ खेलना है तो मतलब इसके around you can make your own permutation combination. मैं आपको एक वे आउट बता रहा हूँ कि कैलकुलेशन बिठाना तो कैसे बिठाओगे, लॉजिकल कैलकुलेशन, ठीक है। तो ध्यान रखना, अगर ये वीडियो देखने के बाद सर्टन हो बहुत देना है तो फटाफट ग्रुप टू शुरू कर दो, और जब पढ़ोगे ना दिन में तो make it a combination of two subjects, one theory and one practical. दिन में दो ही सब्जेक्ट पढ़ना, उससे ज़्यादा मत पढ़ना भाई, ठीक है। मतलब हाँ, सुबह सुबह आप एक एक घंटा रोज ऑडिट पढ़ रहे हो तो अलग चीज़ है, उसको आप मत गिनो फिर। बाकी फुल फ्लैश पढ़ोगे तो एक थियरी एक प्रैक्टिकल, दस घंटा पढ़ोगे तो चार घंटा थियरी छः घंटा प्रैक्टिकल, उस तरीके से you can move forward, ठीक है। तो मैंने कोशिश किया कि कैलकुलेशन बिठा के दूँ जिससे आपको थोड़ा सा क्लैरिटी आए कि Single देना है कि Both देना है, ठीक है। वापस से बता दूं, अगर आपको कभी भी ऐसा लगता है ना कि सर नहीं मेरे को नहीं हो रहा दस घंटा, मैं आठ घंटा पाँच घंटा ही पढ़ूंगा भाई, फिर आप Both मत देना। लेकिन अगर अंदर से ठानोगे ना कि सर मैं पढ़ूंगा मेहनत करूंगा सर, तो Both दे सकते हो। मेरे से पर्सनली पूछोगे ना, पर्सनली अब एज अ बिग ब्रदर बताता हूँ, सुनना, हो सके गो फॉर Both, पर्सनली बता रहा हूँ, ठीक है। मैं मैं थोड़ा Both के फेवर में ज़्यादा रहता है, क्योंकि मुझे लगता है जब इंसान है ना Both प्रिपेयर करता है ना तो अपनी लिमिट्स पुश करता है, ठीक है, वो मेहनत भी थोड़ी ज़्यादा करता है और वो एग्रीगेट वाला फ़ायदा भी हो जाता है थोड़ा बहुत, और आईबीएस में भी फ़ायदा हो जाएगा क्योंकि फ्रेश है पाँच के पाँच सब्जेक्ट, तो आईबीएस में थोड़ा फ़ायदा हो जाता है। तो मुझे ऐसा लगता है इफ़ थोड़ी भी क्षमता है और थोड़ी भी लग रही है possibility, go for both, personally ऐसा मैं मानता हूँ, ठीक है, एज अ बिग ब्रदर बता रहा हूँ आपको। रेस्ट ये वीडियो देखने के बाद आप अपने हिसाब से डिसाइड करो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। आप Single Single भी दोगे कोई दिक्कत नहीं है, छः महीने में ऐसा कुछ हो नहीं जाएगा आपके लाइफ में। But yes, if you ask me, I would have gone for both if there is a possibility. Okay, चलो, सो आई रियली होप मैंने थोड़ा सा इस वीडियो में आपको हेल्प करने का कोशिश किया है। I really hope this video was helpful. अगर वीडियो हेल्पफुल लगा तो वैसे बताना ना कमेंट सेक्शन में कि आप क्या सोच रहे हो, Single दोगे Both दोगे, ताकि बाकी बच्चों को मालूम पड़े कि सर हमको क्या करना चाहिए। और उसके अलावा वीडियो पसंद आया लाइक ज़रूर करना, सब्सक्राइब ज़रूर करना चैनल को, और वापस से बता दूँ Telegram पे काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें बताऊंगा तो वो ज्वाइन कर लेना, ठीक है। चलो, और उसके अलावा अगर आपको एफ आर के लेक्चर्स की ज़रूरत है तो they are available on B B dot com, आप अपने हिसाब से देख लो, ज़रूरत है तो लो, नहीं है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो thank you so much everyone, bye bye everyone, take care, see you, bye.